हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी लोग। तो मेरा नाम है आकाश कुमार और स्वागत करता हूं मैं आप सभी के अपने चैनल carewell pharma में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे अपने टॉपिक आइसोटोनिक सॉल्यूशंस के बारे में। अब देखो, ये जो हमारा टॉपिक है ना, ये हमारा बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है, क्योंकि एक तो इस टॉपिक को लोग जो है थोड़ा सा नज़रअंदाज कर देते हैं, यानी कि ध्यान नहीं देते आज टॉपिक पर, और एग्जाम में काफ़ी बार यही वाला टॉपिक हमारा उठकर आता था। कई बार तो डायरेक्टली हमारा टेन मार्क्स में भी आया है, बाकी फाइव मार्क्स सेवन मार्क्स में तो ये हमारा टॉपिक आता ही रहता है। तो बेसिकली आज के इस वीडियो में हम इस टॉपिक को कंप्लीटली कवर करने वाले हैं, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को कंप्लीटली जरूर देखें। बाकी बात करें तो हम देख रहे थे अपना pharmaceutics first B pharmacy first semester और इसके यूनिट सेकंड का चैप्टर वन हमारा चल रहा था। तो चैप्टर वन में हमने ऑलमोस्ट सारे लेक्चर कवर कर लिए हैं, तो अगर आपने प्रीवियस लेक्चर नहीं देखे हो जाके आप चेकआउट कर सकते हो। ये हमारे इसका पार्ट थ्री है और इसमें हमारा ये चैप्टर जो है वो एकदम एकदम कंप्लीट हो जाएगा। बाकी जो हमारा आज वाला टॉपिक है ये हमारा बाकी सब्जेक्ट जैसे हमारा इनॉर उसमें इनऑर्गेनिक में भी शायद कई बार आएगा हमारा, और एनालिसिस वगैरह में भी आपको देखने को मिल जाता है। तो ये जो हमारी फर्स्ट सेमेस्टर है ना, इसमें कुछ कुछ टॉपिक हमारे ऐसे हैं जो सेम रिपीट होते रहते हैं हमारे सब्जेक्ट में। तो यहाँ पर आपको हर एक टॉपिक को बहुत ही ज़्यादा ध्यान से देखना है, क्योंकि एक ही टॉपिक आपका दो तीन सब्जेक्ट एक बार में कवर कर देता है। तो चलिए हम डायरेक्टली अगर हम Isotonic Solution के बारे में बात करें तो अगर मैं यहाँ पर एक वर्ड उठाऊं Isotonic Solution, हम लोग सभी जानते हैं कि सॉल्यूशन हमारा कोई भी एक प्रिपरेशन हो जाता है, इसमें हमारा एक सॉल्यूट होता है, एक सॉल्वेंट होता है, दोनों आपस में मिल जाते हैं, हमारा सॉल्यूशन बन जाता है। अब यहाँ पर हमारा एक नया टर्म क्या आ रहा है, आइसोटोनिक आ रहा है। तो आइसोटोनिक एक्चुअल में क्या चीज़ है, तो अगर हम इस वर्ड को यहाँ पर देखें तो आइसोटोनिक हमारा दो वर्ड में डिवाइड कर सकते हैं हम। पहला हमारा था आइसो एंड दूसरा हमारा जाता है टॉनिक। अब जो हमारा ये टॉनिक है इसको हम जो है tonicity नाम से भी जानते हैं, और इसी लगे कई जगह पे आपको जो आइसोटोनिक है उसको आइसोटोनिसिटी नाम से भी आपको देखने को मिलेगा। तो आइसो का मतलब होता है सेम। अब इसका मतलब हम थोड़ी देर में समझेंगे, पहले हम समझते हैं tonicity से हम क्या समझते हैं। तो जो tonicity वर्ड है इसका मतलब क्या होता है, कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट। अब ये एक्चुअल में क्या चीज़ है, तो जैसे एग्जाम्पल मान लो हम एक सॉल्यूशन बना रहे हैं और सॉल्यूशन के लिए हमने यहाँ पर ले लिया एक हज़ार एम एल पानी, यानी कि लगा हमने एक लीटर यहाँ पे पानी ले लिया एज अ सॉल्वेंट, और सॉल्यूट के रूप में हमने इसमें क्या डाला, नौ ग्राम एन ए सी एल सॉल्यूशन डाल दिया, नौ ग्राम एन ए सी एल सॉल्यूट डाल दिया। सॉरी क्या है हमारा एक ड्रग होगा या सॉल्यूट बोल सकते हैं। तो जब हम इसको यहाँ पर डाल देंगे तो जब हम इसको प्रिपेयर करेंगे तो हमारा क्या कहलाएगा, ये nine M L N A C L in thousand M L of water, यानी कि हमने यहाँ पर नौ ग्राम एन ए सी एल को अपने एक हज़ार एम एल पानी में जो है मिला दिया। तो ये एक्चुअल में क्या होगी, इसकी कंसंट्रेशन कहलाती है कि हमारे यहाँ पर क्या है, इस पूरे सॉल्यूशन में नौ ग्राम हमारा एन ए सी एल यानी कि नमक प्रेजेंट है। तो ये हमारी होती है एक्चुअल में कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट। अब tonicity एक्चुअल में यहाँ पर क्या डिफाइन करेगी, तो अगर हम क्या करते हैं इसको परसेंटेज में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो इससे पहले वाला जो हमारा पार्ट था जिसमें हमने अभी परसेंटेज कैलकुलेशन के बारे में बात की थी, अगर आपने वो नहीं देखा हो देख लेने जाके, तो वहां पर देखो अगर हम इसको कन, मतलब कन्वर्ट करें तो सिंपल देखो यहाँ पर ऊपर हमारा क्या है, ये हमारा एक वेट में दिया है, यानी कि नाइन ग्राम में वेट में, और ये हमारा एम एल में दिया है। तो ये हमारा फॉर्मूला कौन सा लगेगा, परसेंटेज वेट बाई वॉल्यूम का यहाँ फॉर्मूला लगेगा। तो ऊपर हम वेट लिख देंगे, वेट हमारा कितना है, नाइन ग्राम सॉल्यूट वेट है, और नीचे हम क्या लिख देंगे अपना एम एल, तो हम थाउजेंड एम एल पानी लिया हमने यहाँ नीचे लिख दिया, और इंटू हमें करना पड़ेगा हंड्रेड, क्योंकि भाई परसेंटेज में कन्वर्ट करना है। जब हम सॉल्व करेंगे तो दो जीरो से दो जीरो कट जाएंगे और जब टेन को इसमें डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा जीरो पॉइंट नाइन। तो यहाँ का पूरा सॉल्यूशन क्या बनता है, zero point nine percent of weight by volume, क्योंकि ये हमारा वेट बाई वॉल्यूम है एनएसीएल सॉल्यूशन। यानी कि अब हम यहाँ पर एक्चुअल में बोले तो इसकी जो tonicity है, tonicity को हम एक और वर्ड में बोले तो इसकी स्ट्रेंथ या फिर इसकी परसेंटेज, यानी कि इसमें कितना परसेंट हमारा सॉल्यूट सबस्टेंस मिला हुआ है, उसकी स्ट्रेंथ क्या है, उसकी ताकत क्या है। तो यहाँ पर हमारा क्या कहलाएगा, zero point nine percent of weight by volume NaCl solution. तो ये जो हमारा पूरा सॉल्यूशन है इसमें हमारा एक स्ट्रेंथ यानी कि tonicity क्या होगी, zero point nine percent weight by volume NaCl solution में मिक्स है। अब आइसो मतलब क्या होता है, सेम। अब भाई सेम का मतलब क्या है कि यहाँ पर हमारी कोई दो चीज़ें आपस में सेम होंगी, कोई दो सबस्टेंस आपस में सेम होंगे, तो उसके लिए हमको यहाँ पर क्या करना है, हमको एक और इसी के जैसा सॉल्यूशन चाहिए। तो मान लो हमारे पास क्या हो गया कि ये हमारा एक पूरा सॉल्यूशन क्या है, ए है, और ये हमारा क्या है, एक सॉल्यूशन बी है। तो अब ये जो हमारा बी सॉल्यूशन है ये भी इसी तरह से प्रिपेयर किया गया होगा। तो अगर इस वाले सॉल्यूशन में भी हमारा जो ये NaCl है वो अगर जीरो पॉइंट नाइन परसेंट ही मिक्स होगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा कि हमारी इसकी कंसंट्रेशन और इसकी कंसंट्रेशन हमारी सेम हो जाएगी, और इस कंडीशन में ये दोनों सॉल्यूशन हमारे कहलाते हैं Isotonic Solution. यानी कि अगर हम सिंपल बोलें तो isotonic solution are those solution in which their tonicity और a concentration of solute is equal. यानी कि यहाँ पर हमारी बात हो रही है कि दो ऐसे सॉल्यूशन होते हैं जिसके अंदर उनकी जो कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट है वो हमारी क्या होगी, एकदम इक्वल होगी। तो वही हम यहाँ पर इसको डिफाइन कैसे कर सकते हैं कि these are those solution in which the solute concentration of one solution is same या फिर equal as the solute concentration of another. यानी कि दो सॉल्यूशन है, दोनों की जो सॉल्यूट कंसंट्रेशन है वो हमारी इक्वल होगी। अब यहाँ पर जो आइसोटोनिक है ना, यहाँ पर एक और वर्ड इसको हम जो आइसो ऑस्मेटिक भी बोलते हैं। अब ऐसा इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये जो हमारे दो सॉल्यूशन होंगे इनका ऑस्मेटिक प्रेशर भी क्या होगा, हमारा एकदम इक्वल होना चाहिए। अब ये आपको जो है आगे वाले फंडे में हम समझेंगे कि ऑस्मेटिक प्रेशर का यहाँ पे क्या काम है। बाकी आप यहाँ पर समझ गए होंगे दो सॉल्यूशन के बारे में। अब वही मैंने यहाँ लिखा है कि इसमें ये हमारा पूरा फंडा जो मैंने आपको बताया वही यहाँ लिखा हुआ है। एग्जाम्पल मैंने जीरो पॉइंट नाइन परसेंट का लिया जो मैंने आपको समझा दिया है, ठीक है, सारा कुछ आप यहाँ पे समझ गए होंगे। तो अब हमारे यहाँ क्वेश्चन आता है कि भाई जो हमने ये लिया, यानी कि जो हम ये सॉल्यूशन बना रहे हैं, ये सॉल्यूशन आखिर हम बना क्यों रहे हैं और इनकी ज़रूरत हमको, यानी कि ये हम कहाँ पे इस्तेमाल करने वाले हैं। तो नॉर्मल अगर मैं आपको बोलूँ कि इसका यूज़ आप लोग पहले से कर चुके हो, यानी कि एग्जाम्पल मैं आपको बताऊँ, जैसे आप लोग के जो इंजेक्शन वगैरह लगते हैं, आई वी वाई इंजेक्शन लगते हैं, या जो बोतल आप पे कभी यानी बीमार हो जाता है कोई तो जो आई वी फ्लूइड्स की बोतल चढ़ाई जाती है, तो ये जो भी हमारे टर्म है, यानी कि बोतल चढ़ाई जा रही है, जो जो इंजेक्शन लग रहा है, ये सभी जो हमारे इनकी जो कंसनट्रेशन होती है वो हमारी सेम होती है, कितनी, जीरो पॉइंट नाइन परसेंट। यानी कि आप देख रहे हो कि ये जो सॉल्यूशन हमारे रियल लाइफ में इस्तेमाल किए जा रहे हैं वो सारे सॉल्यूशन हमारे कौन से होते हैं, Isotonic Solution कहलाते हैं। तो चलो यहाँ हम समझते हैं कि आखिर ऐसा होता क्यों है। तो मान लो कि भाई हमारा ये है एक भाई मतलब हमारी बॉडी है और बॉडी का क्या है, हमारा ब्लड है। मान लो ये हमारी क्या है, बॉडी हो गई, और बॉडी का एक ब्लड वेसल्स है और इसके अंदर हमारे जो रेड कलर में क्या है, हमारा ब्लड बह रहा है, आपको यहाँ समझ आ रहा होगा। अब क्या होता है कि यहाँ जो ब्लड हमारा बह रहा होता है तो जो ब्लड है हमारा उसकी भी कुछ tonicity होगी, क्योंकि ब्लड भी एक्चुअल में हमारा क्या है, एक सॉल्यूशन होता है। जैसे हमारा ये सॉल्यूशन है तो इसमें अंदर भी हमारा जो ब्लड है वो भी एक सॉल्यूशन होता है, क्योंकि ब्लड के अंदर भी कुछ हमारे सॉल्यूट पार्टिकल मिक्स होते हैं, जैसे हमारा यहाँ पर सोडियम वगैरह भी होता है, क्लोराइड भी होता है, बहुत सारे सॉल्यूशन होते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि जो हमारा ब्लड होता है उसकी जो कंसंट्रेशन होती है, जो यहाँ पर उसकी tonicity होती है वो हमारी कितनी होती है, जीरो पॉइंट नाइन परसेंट NaCl के बराबर होती है। यानी कि यहाँ आपको आपके जो हमने सॉल्यूशन बनाया एक्चुअल में उसी सॉल्यूशन के बराबर ही हमारी क्या होती है, जो ब्लड होता है उसकी tonicity होती है। तो यहाँ पर आपको ये पता लग गया होगा कि हमारे ब्लड की tonicity कितनी है, 0.9% NaCl। अब देखो यहाँ पर मेन फंडा क्या होता है कि अब हमको क्या लगाना है, मान लो कोई इंजेक्शन लगाना है, कोई बीमार हुआ, तो जब हम अपने कोई आईवी में कोई इंजेक्शन लगा रहे थे, अपनी बॉडी में किसी पार्ट में कोई इंजेक्शन लगाते हैं, तो वो ओवरऑल जाके हमारा कहाँ मिलता है, हमारे ब्लड के अंदर जाता है। तो जब हम कोई भी इंजेक्शन यहाँ पर मान लो ये हमारा एक आईवी का इंजेक्शन हो गया यहाँ पर, तो जब हम इंजेक्शन लगा रहे हैं हमारे ब्लड में जाएगा। अब फंडो यहाँ पर पूरा फंडा क्या हो रहा है कि अगर मान लो ये हमारा पूरा ब्लड है और इस ब्लड के अंदर हमने ये इंजेक्शन पार्टिकल डाले, तो ये जो हमारा सॉल्यूशन था अगर ये हमारा इसके इक्वल नहीं होगा, यानी कि अगर वो हमारा 0.9% NaCl के बराबर नहीं होगा, तो वो हमारे ब्लड में जाके क्या करेगा, हमको इरिटेशन करेगा, यानी कि हमको क्या बहुत ज़्यादा परेशान कर देगा। और कई बार आपने अगर कोई मान लो सॉल्यूशन का भी किसी के इंजेक्शन लगा होगा, एकदम बहुत ज़्यादा घबराहट होने लगती है, नोजिया वाली फीलिंग आती है, उल्टियाँ वगैरह आने लगती है और एकदम बेचैनी हो जाती है, मतलब ऐसा लगता है भाई गए अब तो आज से चले गए, बचेंगे ही नहीं। तो ये वाली सिचुएशन तक हमको फील होने लगती है अगर हमारा कोई सॉल्यूशन या कोई इंजेक्शन हमारी बॉडी में लगाया जा रहा है और उसकी कंसंट्रेशन हमारे इसके बराबर नहीं है, क्योंकि हमारा ब्लड और इसकी कंसंट्रेशन का इक्वल होना बहुत ज़रूरी है। अगर ऐसा नहीं होता है तो हमारी बॉडी में क्या है कि मान लो हमारे ब्लड में ये आया, तो जो हमारे ब्लड के अंदर आरबीसी यानी कि रेड ब्लड सेल्स होते हैं वो हमारे क्या हो जाते हैं, रप्चर्ड हो जाते हैं, यानी कि खराब हो जाते हैं। या तो वो हमारे बहुत ज़्यादा फूल जाएंगे और जब फूल जाएंगे तो फट जाएंगे, या हमारे वो बहुत ज़्यादा सूख जाते हैं और जब पिचक जाएंगे तब भी हमारे क्या हो जाएगा, खतरनाक हो जाएगा। वही हिसाब या तो कोई कुपोषण का शिकार है या कोई बहुत ज़्यादा मोटा हो गया है, दोनों ही केस में वो इंसान हमारा एक तरह से मतलब फिट नहीं होता, हेल्दी नहीं होता। तो उसीलिए हमारा अगर हमने कोई tonicity इसके डिफरेंट दे दी तो हमारा जो ब्लड है या आरबीसी है वो हमारी क्या हो जाती है, खराब हो जाती है। तो इसीलिए अगर हमारा कोई भी ड्रग या सॉल्यूशन कोई बनाया जाता है तो उसकी जो कंसंट्रेशन है वो हमारी इसी के बराबर यानी कि 0.9% NaCl के बराबर रखी जाती है। और इसीलिए आप कभी भी नोटिस करना, जो आपको पानी की बोतल चढ़ाई जाती है या ग्लूकोज चढ़ाया जाता है आपको जब बीमार होते हो, तो उस पर साफ साफ लिखा होता है कि ये हमारा 0.9% NaCl है या फिर सेलाइन, सेलाइन मतलब नमक होता है यानी कि NaCl, यानी कि इसी कंसंट्रेशन का वो पानी या ग्लूकोज होता है जो हमारी बॉडी में चढ़ाया जाता है, जिससे हमको कोई भी इरिटेशन या कुछ भी प्रॉब्लम ना हो। तो अब जाके हमारे यहाँ पर ये राज खुलता है कि जो जो हम सॉल्यूशन जितने भी बना रहे थे आइसोटोनिक वाले, वो हमारे ब्लड के साथ आइसोटोनिक होते हैं, यानी कि जो हमारा ब्लड का फ्लूइड या ब्लड का जो कंसंट्रेशन होता है उसके साथ हमारे क्या होते हैं, ये आइसोटोनिक होते हैं और इसीलिए इनको कहते हैं। तो अगर आपको डिफाइन भी करने हैं तो आप सिंपल कह सकते हो कि isotonic solution are those solution which are which have same tonicity as the tonicity of blood, यानी कि जिनकी ब्लड के साथ tonicity सेम होती है और वो कंटेन करते हैं zero point nine percent weight by volume के सॉल्यूशन ऑफ NaCl। तो I hope आपको ये पूरा फंडा समझ आ गया हो कैसे क्या होता है, इस सबको आप लिख के आ सकते हो। बाकी अब अगर हम बात करें इसके टाइप्स के बारे में तो इनको हम तीन टाइप्स में डिफाइन कर सकते हैं, यानी कि पहला हमारा आता है Hypertonic, दूसरा हमारा आता है Hypotonic और तीसरा हमारा आता है आइसोटोनिक। तो आइसोटोनिक के बारे में तो आप लोगों ने पढ़ ही लिया होगा। तो अब अगर कोई सॉल्यूशन हमारा आइसोटोनिक नहीं होता है तो वो उसके अलावा हमारा क्या कहलाता है, पैराटोनिक कहलाता है। यानी कि ये जो हमारे Hypotonic है और जो हमारे Hypertonic है, ये हमारे दोनों किस में आ जाते हैं, ये हमारे आ जाते हैं पैराटोनिक के अंदर आ जाते हैं। तो ये भी हमारा कई बार अगर कोई टर्म आता है तो आप इसको जो अच्छे से लिखकर आ सकते हो। तो चलिए हम एक एक करके ना इन तीनों को समझ लेते हैं।
एक एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं। तो यहाँ पर हमारा टॉपिक का नाम आता है second, determination of isotonicity by using haemolytic method. देखो एक तो हमारा ये है कि हम दोनों की प्रॉपर्टी सेम कर लें, आप चलो शॉर्ट में समझ लो। यहाँ हमारा आता है हीमोलाइटिक मेथड। अब हीमो का वर्ड क्या मतलब क्या होता है कि यहाँ हम बात करेंगे ब्लड, और हीमो का मेनली हमारा क्या होता है, आरबीसी होती है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं कि मान लो हमने तीन सॉल्यूशन ले लिए अलग अलग। अब इन तीनों में हम क्या डालते हैं, अपनी एक आरबीसी जो हमारी रेड ब्लड सेल होती है उसको हम तीनों में एक एक करके डाल देते हैं। अब देखो पहले केस में क्या होगा, अगर मान लो बाई चांस कि जो हमारी tonicity है वो हमारी जीरो पॉइंट नाइन परसेंट होनी चाहिए ब्लड के बराबर, अगर वो tonicity हमारी उससे ज़्यादा है, यानी कि अगर उसकी tonicity हमारी जीरो पॉइंट नाइन परसेंट ज़्यादा है तो वो सॉल्यूशन हमारा कहलाता है Hypotonic Solution. और अगर ये हमारा Hypotonic Solution होगा तो उस केस में क्या होगा, जो हमारा आरबीसी सेल है वो हमारा श्रिंक हो जाएगा। यानी कि श्रिंक क्यों हुआ, तो इसको थोड़ा अगर मैं डिटेल्स में बताऊँ तो यहाँ पर हमारा फंडा आता है ऑस्मोटिक प्रेशर का। अब ऑस्मोटिक प्रेशर में हमारी यूज कौन सा होता है टर्म, ऑस्मोसिस यूज होता है। अब ऑस्मोसिस में क्या होता है एक्चुअल में, तो ऑस्मोसिस के अंदर बेसिकली क्या होता है कि जो हमारा फ्लूइड है यानी कि जो लिक्विड है हमारा, वो हमारा लो कंसंट्रेशन यानी कि यहाँ पर हमारी लो है, लो से हाई की तरफ क्या करता है, मूव करता है। अब देखो इस Hypotonic में क्या हो रहा है कि जो हमारा ये बाहर का सॉल्यूशन जिसको हम चेक कर रहे हैं उसमें क्या है, हमारी कंसंट्रेशन सॉल्यूट की ज़्यादा है, तो ये हमारी सॉल्यूट के अंदर ज़्यादा है, और जो हमारा सेल होगा आरबीसी उसमें हमारी कम है क्योंकि उसमें हमारी जीरो पॉइंट नाइन है, तो हमारा जो फ्लूइड होगा वो इस सेल से बाहर की तरफ मूव कर जाएगा, और जब इस सेल यानी कि आरबीसी सेल के अंदर सारा का सारा फ्लूइड जब बाहर चला जाएगा तो ये ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, श्रिंक हो जाएगा यानी कि पिचक जाएगा। तो इसीलिए जब हमारे जो मतलब ये अगर हायर होता है, Hypotonic होती है कंसंट्रेशन, तो हमारा सेल श्रिंक कर जाता है। और अगर हमने भाई हम तो चेक कर रहे हैं, तो जब हमने आरबीसी डाली और अगर आरबीसी हमारी श्रिंक कर गई यानी कि पिचक गई, तो हम ये बोलेंगे कि जो हमारा ये मतलब जो सॉल्यूशन था वो हमारा Hypotonic Solution था, ना कि Hypotonic. तो यहाँ पर आप Hypotonic समझ गए, मतलब these are those solution in which solute concentration is greater than zero point nine percent, तो इससे ज़्यादा होती है। सेकंड हमारा आइसोटोनिक है, तो अगर मान लो हमने आरबीसी सेल डाली और उसमें कोई भी फर्क नहीं पड़ा, क्योंकि भाई यहाँ पर दोनों इक्वल था, और जब दोनों तरफ हमारे मान लो इतना था हमारा, तो यहाँ यहाँ जब इक्वल होगा तो कोई मूवमेंट नहीं होगी और जो हमारा सेल जैसा था वो हमारा वैसा ही रहता है। और यही एक्चुअल में हमारे एकदम परफेक्ट जब सॉल्यूशन होते हैं जो हम इंजेक्शन वगैरह अपनी बॉडी में इस्तेमाल करते हैं और हमारी बॉडी में ये काम आते हैं। थर्ड केस में ये होता है कि मान लो हमने यहाँ पर जो अपना सॉल्यूशन में जो आरबीसी डाली और अगर क्या होगा कि जो हमारी आरबीसी है वो हमारी स्वेल हो जाएगी, फूल जाएगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर अब आप इसका उल्टा समझ लो, यहाँ पर क्या हुआ कि जो हमारी आरबीसी थी उसमें कंसंट्रेशन हमारी क्या होगी, ज़्यादा होगी और इसमें कम होगी। तो ज़्यादा कम में क्या होता है कि लो वाले एरिया से हमारे जो सॉल्यूट यानी कि फ्लूइड है वो सॉल्वेंट इस फ्लूइड हमारे इधर मूव करेगा। तो अब यहाँ पर क्या हुआ कि ये हमारा है Hypotonic. Hypotonic मतलब क्या है, जो हमारा सॉल्यूशन है उसमें जो जीरो पॉइंट नाइन परसेंट मतलब कंसंट्रेशन है वो हमारी क्या है, कम है, और जब इसमें कम है तो हमारे आरबीसी में ज़्यादा होगी और कम से ज़्यादा की तरफ मूवमेंट होती है, तो इसमें हमारा फ्लूइड क्या होगा, आरबीसी के अंदर मूव कर जाएगा, और जब अंदर मूव कर जाएगा तो सेल हमारा फूल जाएगा, स्वेल हो जाएगा और उसके बाद वो हमारा बस्ट हो जाएगा। तो दोनों ही सिनेरियो में आप यहाँ देख रहे हो कि हमारा जो आरबीसी सेल है वो हमारा खत्म हो जा रहा है यानी कि रप्चर्ड हो जा रहा है और केवल आइसोटोनिक सॉल्यूशन में बचता है, इसीलिए हम आइसोटोनिक का यूज़ करते हैं। और ये मेथड से आप जो है इसको पता लगा सकते हो। अगर कभी एग्जाम में आता है आप इसको डायग्राम के साथ ये लिख कर आना है और इसके ये तीनों लिख कर आना है, जिससे आपको बहुत इफेक्टिव लगेगा और अच्छे मार्क्स मिलेंगे। तो एक बार समझ लो, जीरो पॉइंट नाइन परसेंट से ज़्यादा है तो Hypotonic, हाइपर का मतलब होता है ज़्यादा, और जीरो पॉइंट नौ परसेंट से कम है तो वो हमारा Hypotonic, और हाइपो का मतलब होता है कम, और आइसोटोनिक मतलब जब इक्वल हो हमारा। तो ये थे हमारे इसके टाइप्स ऑफ आइसोटो मतलब Isotonic Solution के। अब हम समझते हैं अपना यहाँ पे आखिरी टॉपिक Method of adjusting tonicity. अब देखो हमको ये तो पता लग गया कि जो tonicity है वो हमारी गड़बड़ है, यानी कि या तो कम है या ज़्यादा है, तो उसको हम यहाँ पे एडजस्ट कैसे कर सकते हैं, उन मेथड को हमें यहाँ समझना है। तो हमारे सिलेबस में जो है बेसिकली दो मेथड दे रखे हैं, एक हमारा आता है Freezing Point मेथड और एक हमारा आता है molecular weight मेथड। तो एक एक करके हम दोनों को समझ लेते हैं। Freezing Point के अगर बारे में बात करें तो ये बेसिकली हम Hypotonic Solution के लिए इस्तेमाल करते हैं, यानी कि ऐसे सॉल्यूशन जिनकी जो कंसंट्रेशन है हमारी वो हमारी कम होती है जीरो पॉइंट नाइन परसेंट से, तो उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं Freezing Point मेथड का। अब देखो Hypotonic में हमारा बेसिकली क्या है कि सॉल्यूट कंसंट्रेशन हमारी कम है इसमें। अब देखो N A C L, N A C L की तो है हमारी zero point nine percent N A C L है। NaCl होता क्या है, नमक ही होता है। तो सिंपल सा फंडा है कि अगर मान लो कोई हमारा सॉल्यूशन है और उसमें नमक की कमी है तो हम ऊपर से क्या करेंगे, नमक ही तो ऐड कर देंगे। जैसे आप लोग खाना वगैरह बनाते हो, मान लो आपने खाना दाल बनाई, आपने चेक किया उसमें लगा आपको नमक कम है, तो आप क्या करोगे, ऊपर से नमक डाल दोगे। तो यही सेम फंडा आपको यहाँ पर क्या करना है कि यहाँ पर आपने ये Freezing Point Hypotonic के लिए करते हैं, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, अपना एक Isotonic Solution लेंगे जो हमारा बेसिकली NaCl का है। तो इसका हम Freezing Point देखते हैं कितना है, zero point five, fifty eight degree Celsius है। अब जो हमारा टेस्ट है यानी कि जो Hypotonic Solution है उसका हम चेक करेंगे, तो जितना भी Freezing Point होगा उसमें हम क्या करेंगे, अब यहाँ पर हम अलग से NaCl अपना क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। अब NaCl हम इतना ऐड करेंगे कि हमारा जो ये मतलब इसका Freezing Point है वो हमारा इसके बराबर, यानी कि NaCl के बराबर minus zero point five degree eight Celsius पहुंच जाए। तो उसके लिए हमने क्या किया कि Hypotonic था, हमने यहाँ से अपना NaCl substance क्या कर दिया, ऐड कर दिया। और जब हम इसको ऐड कर देंगे तो हमारा ये क्या हो जाएगा, ये भी हमारा इसके आइसोटोनिक के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ पर आप सिंपल फंडा क्या समझे कि आइसोटोनिक में हमारा क्या था, NaCl कम था, एक्चुअल में देखा था NaCl कम था, हमने अलग से अपना NaCl ऐड कर दिया। और जब हम ये ऐड कर देंगे तो हमारा ये भी क्या हो जाएगा, zero point nine percent NaCl के बराबर हो जाएगा और हमारा सॉल्यूशन फिर से जो है आइसोटोनिक हो जाएगा। तो इसके लिए हमारा एक फॉर्मूला दिया है, वो आपको यहाँ याद करना पड़ेगा। ये हमारा क्या है, weight percentage is equal to zero point five two minus A upon B. अब देखो यहाँ पर हमने क्या देखा था, हमें यहाँ NaCl ऐड करना था, तो वो NaCl कितने अमाउंट में ऐड करना है उसी को एक्चुअल में हम इन फॉर्मूले से पता लगा रहे हैं। अगर हमको एक बार इनकी अमाउंट पता लग जाएगी तो हम ऑटोमेटिक क्या कर देंगे, इसको ऐड कर देंगे। तो फॉर्मूला आपने यहाँ देख लिया। अब यहाँ पर डब्ल्यू आई होता है अमाउंट ऑफ एडजस्टिंग सब्सटेंसेस, तो एडजस्ट हम किससे कर रहे हैं, NaCl से कर रहे हैं, तो वो हमारा हो जाएगा एडजस्टिंग सब्सटेंसेस। अब ए हमारा है वो सब्सटेंस है जिसको हमें जो है पता लगाना है, जिसको हमें ठीक करना है, यानी कि ये हमारा Hypotonic वाला है, यानी कि ये हमारा क्या है, Hypotonic वाला है। और बी हमारा एक्चुअल क्या है, आइसोटोनिक है, यानी कि हमारा NaCl का होने वाला है, ये NaCl का होने वाला है। एग्जाम्पल अगर हम यहाँ देखें सिंपली, देखो ये मैंने वही बताया, तो अगर हम एग्जाम्पल देखें तो यहाँ पर क्या होगा कि find the concentration of NaCl required to make डेढ़ परसेंट सॉल्यूशन ऑफ, चलो दूसरा देखते हैं सिंपल, फिर इसको देखेंगे। एग्जाम्पल मान लो क्या है, for one percent solution of cocaine hydrochloride. अब मान लो हमारे पास एक सॉल्यूशन है कोकेन हाइड्रोक्लोराइड वाला है। अब इसको हमें क्या करना है, इसको हमें आइसोटोनिक बनाना है। तो यहाँ पर जो कोकेन हाइड्रोक्लोराइड इसका Freezing Point होता है हमारा minus zero point zero one zero nine percent, और जो हमारा NaCl है उसका हमारा होता है, यहाँ पर मैंने गिवन दे रखा है, NaCl का होता है जीरो पॉइंट फाइव एट परसेंट। तो बस मेरा फॉर्मूला क्या है, W percent is equal to zero point five two, मैंने यहाँ पे लिख दिया। अब माइनस यहाँ पे क्या है, यहाँ पर हमको उसका Freezing Point चाहिए जो हमारा Hypotonic है, तो ये हमारा Hypotonic था तो इसका Freezing Point क्या है, माइनस जीरो पॉइंट जीरो नाइन हमने यहाँ पर लिख दिया। अब जो हमारा तीसरा क्या है बी, यहाँ पर हमको NaCl का लिखना है, तो NaCl का हम यहाँ लिख देंगे जीरो पॉइंट फाइव एट। जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो इन दोनों को लगाएंगे जीरो पॉइंट फोर थ्री, यहाँ पे लगाएंगे इसका, जब इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा जीरो पॉइंट सेवन फोर परसेंट, और इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो जीरो पॉइंट seven four gram in hundred M L. मतलब सिंपल बोले तो अगर हमें इस कोकेन हाइड्रोक्लोराइड को आइसोटोनिक बनाना है तो हमें उस वाले पूरे सॉल्यूशन के अंदर 0.74 ग्राम NaCl 100 ml पानी में ऐड कर देना है, वो सॉल्यूशन हम इसमें मिला देंगे तो हमारा बन जाएगा ये कोकेन हाइड्रोक्लोराइड एक Isotonic Solution. अब इसी तरह हमारा ये आता है, लेकिन इसमें क्या है, बोरिक एसिड दिया है, तो बोरिक एसिड का जो Freezing Point है या तो आपको एग्जाम में गिवन होगा या आप किसी से पूछ लेना, तो ये आपका हो गया। अब देखो यहाँ पर जो वन परसेंट बोरिक एसिड है उसका Freezing Point हमारा ये है, तो डेढ़ परसेंट का कितना होगा, बस हम इसमें डेढ़ का मल्टीप्लाई कर देंगे, तो वही हमने यहाँ पे किया है, जीरो पॉइंट टू नाइन का डेढ़ से मल्टीप्लाई कर दिया, यहाँ हमने सेम फॉर्मूला लगाया, यहाँ लगाया। अब जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे हमारा आएगा जीरो पॉइंट फोर थ्री, जब इससे इसको माइनस करेंगे ये आएगा, यहाँ पे ये है, इसको जब सॉल्व करेंगे हमारा आएगा जीरो पॉइंट फिफ्टीन परसेंट। और यहाँ बोला जाए तो हम इसमें सिर्फ पॉइंट पंद्रह ग्राम हम क्या करेंगे, इसमें एन ए सी एल एक मतलब सौ एम एल पानी में मिला देंगे और हमारा ये पूरा सॉल्यूशन बोरिक एसिड का आइसोटोनिक बन जाएगा। तो इस तरह हम जो है सिंपल फॉर्मूले से इसको सॉल्व आउट कर सकते हैं। सेकंड हमारा मेथड आता है molecular weight मेथड। अब देखो molecular weight मेथड में क्या होता है कि ये हमारा Hypertonic के लिए मतलब किया जाता है। अब देखो यहाँ पर मैंने पहले आपको बताया था Hypotonic, लेकिन अब यहाँ पर आता है Hypotonic. तो Hypotonic में क्या हो जाता है यहाँ पर कि Hypertonic में ये जो टेस्ट सॉल्यूशन है इसमें जो हमारा NaCl है वो हमारा ज़्यादा मात्रा में होगा। अब मान लो आप खाना बना रहे हो, कभी सब्जी में आपका नमक ज़्यादा हो गया, तो जब नमक ज़्यादा हो जाता है तब हम क्या करते हैं वहाँ पर, या तो हम उसमें थोड़ा सा पानी मिला देते हैं या उस सबस्टेंस जो हमारा ज़्यादा हो गया उसको हम उस हिसाब से डालते हैं कि हमें कितना डालना है वो हमको पता लग जाए। यानी कि बेसिकली हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे एक हमारा फॉर्मूला है, इससे हम उसी का जो हमारा एडजस्ट यानी कि NaCl है उसकी एग्जैक्ट कंसंट्रेशन को पता लगा लेते हैं कि हम उसको कितना जो है यूज़ करना है यहाँ पर। तो यहाँ पे हमारा फॉर्मूला आता है W यानी कि weight is equal to zero point three M. अब एम बोले तो ग्राम molecular weight है उस सबस्टेंस का जिसको हमको आइसोटोनिक बनाना है। सेकंड हमारा नीचे आता है एन, तो एन क्या है उसके नंबर ऑफ आइंस के बारे में हम यहाँ बात करेंगे। तो देखो वैसे तो इसका जो एग्जाम्पल है हमारा मतलब क्वेश्चन वैसे आते नहीं है, लेकिन हमने एक एग्जांपल NaCl का ही ले लिया है। तो यहाँ पर क्या है कि find the concentration of NaCl required to produce a solution isotonic with blood plasma, यानी कि हमको NaCl का यहाँ कंसंट्रेशन फाइंड करना है। तो मान लो NaCl का हमको सबसे पहले क्या निकालना है, molecular weight. तो molecular weight कितना होता है 58.5 ग्राम। अब नीचे हमको यहाँ पर आयंस पता करने होते हैं, तो NaCl में हमारे दो आयन होते हैं, जब उसको तोड़ेंगे Na positive और Cl negative दो आयन हो जाएंगे, यहाँ हम लिख देंगे। अब जब हम इसको सॉल्व करेंगे परसेंटेज वेट बाय वॉल्यूम 0.03 जो हमारे यहाँ पे था इंटू एम हमारा 58.2 और एन हमारा 2 है। जब इसको सॉल्व करेंगे लगभग हमारा 0.88 आएगा, या इसको हम जो है मतलब ओवरकम करके सिग्निफिकेंट फिगर में 0.9 लिख सकते हैं। तो ये हमारा क्या आ जाएगा 0.9% यानी कि 9 gram NaCl dissolve in 100 ml water. यानी कि सिंपल हमने देखा कि NaCl का जब हमें आइसोटोनिक बनाना है तो हमको क्या करना है, नौ हज़ार नौ मतलब नौ ग्राम, थोड़ा सा इसको ठीक कर लेना, ये हमारा 0.9% है तो इसमें 0.9 ग्राम मिलाना होगा 100 ml में, और अगर हमें पूरे हज़ार में मिलाना है तो हम इसका 9 ग्राम ले सकते हैं। तो इस तरह हम जो है सॉल्यूशन को यहाँ पे प्रिपेयर कर सकते हैं। बाकी आपके पास कोई भी एग्जाम्पल आए, मान लो यहाँ पर कंसंट्रेशन ऑफ कोई अदर आ गया, ये हमारे मान लो कोकेन वाला हमारा ये आ गया या बोरिक एसिड आ गया, तो बस क्या करना है आपको उस बोरिक एसिड का molecular weight यहाँ पे लिख देना है और उस बोरिक एसिड में कितने आयंस प्रेजेंट है वो आपको यहाँ लिख देना है। और जब आप इसको सॉल्व करोगे आपको ये पता लग जाएगा कि आपको कितना परसेंट बोरिक एसिड लेना है कि आपका वो zero point nine percent N A C L के बराबर हो। तो सिंपल आप इस तरह जो है इसको सॉल्व आउट कर सकते हो। तो I hope आपको सारी की सारी कहानी समझ आ गई होगी। अगर कोई भी डाउट है आप कमेंट करके पूछ सकते हो। बाकी इतना कुछ पढ़ने के बाद अब आपको क्या करना है, आइसोटोनिक की सॉल्यूशन जो डेफिनेशन है वो आपको कमेंट्स में लिख के बतानी है। बाकी कोई भी डाउट्स आप कमेंट करके पूछ सकते हो। बाकी मिलते हैं हम आपसे बहुत नेक्स्ट वीडियो में, तब तक friend thank you, take care and आप लोग अपना अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।